क्या आपको पता है रेडियो तरंग काम कैसे करती है? नहीं पता तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। आगे हम जानेंगे कि रेडियो तरंग क्या है और यह काम कैसे करता है। इससे पहले हम समझेंगे कि रेडियो तरंग की आविष्कार कब हुई और इसकी खोज किसने की थी। पहला, रेडियो तरंग की खोज जेम्स क्लर्क मैक्सवेल, जो एक भौतिकी गणितज्ञ वैज्ञानिक थे, जिन्होंने पहली बार रेडियो तरंग का उल्लेख किया और सन अठारह सौ चौंसठ में मैक्सवेल की समीकरण, जिसमें यह दर्शाया गया था कि विद्युत चुंबकीय किस तरह काम कर सकता है। हेनरिक हर्ट्ज एक जर्मन भौतिक वैज्ञानिक थे, जिन्होंने सन अठारह सौ छियासी से अठारह सौ अठासी तक मैक्सवेल के समीकरण, जो जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने लिखी थी, और उन्होंने इस समीकरण की पहचान की। दोस्तों, लेकिन इन दोनों ने इनकी आविष्कार नहीं की थी, इन्होंने सिर्फ इनको खोजा था। दूसरा में आता है आपका गुग्लिज्मो मार्कोनी, जिन्हें redio sanchar के आविष्कारक माना जाता है। अठारह सौ पंचानवे में रेडियो तरंग सिग्नल ट्रांसमिशन के प्रयोग और आविष्कार को सार्वजनिक किया था, जिन्होंने उन्नीसवीं सदी के अंत और बीसवीं सदी की शुरुआत में वायरलेस संचार की विकास में अहम भूमिका निभाई। यहाँ पे आप लोगों को थोड़ी सी समझनी होगी। देखिए, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने इनकी खोज की, हेनरिक हर्ट्ज ने इसकी पहचान की और गुग्लिज्मो मार्कोनी ने इसे आविष्कार किया। इन तीनों की खोज और आविष्कार ने redio sanchar में मुख्य भूमिका निभाई, जिसने रेडियो प्रसारण, वायरलेस संचार और वर्तमान प्रयोग में विकास का आधार रखा। तो यह थी रेडियो तरंग की आविष्कारक और खोजकर्ता के नाम। तीसरा, अब हम जानेंगे कि रेडियो तरंग क्या है। यह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है जो दिखाई नहीं देता, अदृश्य होती है और चुंबक या विद्युत की तरह अंतरिक्ष में घूमती रहती है। रेडियो तरंग को किलोहर्ट्ज यानी के एच जेड से लेकर तीन सौ गीगाहर्ट्ज जी एच जेड तक मापा जाता है। चौथा, अब हम जानेंगे कि यह काम कैसे करता है। विद्युत चुंबकीय और वायरलेस सिस्टम है जो बिना कनेक्शन एक जगह से दूसरी जगह हमारी आवाज़, डेटा और फाइल को ट्रांसफ़र कर सकता है। चुंबक की तरह जो बिना आधार के अपनी ओर लोहे को आकर्षित करता है। कुल मिलाकर कहा जाए तो यह एक प्रकार की चुम विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं जो दिखाई नहीं देती, लेकिन इनका उपयोग रेडियो तरंग, मोबाइल फोन, उपग्रह संचार, वाईफाई, ब्लूटूथ और अनेक सूचना प्रसारण में किया जाता है। मुझे उम्मीद है कि मैंने सरल भाषा में रेडियो तरंग की खोज, आविष्कार और यह काम कैसे करता है एंड रेडियो तरंग क्या है के बारे में अच्छे से समझाया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you very much.